गुड मॉर्निंग दोस्तों, GRY2 India YouTube channel में आपका स्वागत है। यह है फ्यूचर लर्निंग प्लेटफॉर्म। तो आज का अपने करंट अफेयर का सितंबर 2022 की मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर का सेशन रहने वाला है। तो चैनल को दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। अपने दोस्तों को ज़रूर बताइए इसी चैनल के बारे में जो करंट अफेयर की बेस्ट क्लास रहने वाली है आज। चलो सबसे पहला क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। सबसे जो पहला क्वेश्चन है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा ये। और ये जो है क्वेश्चन क्या कह रहा है, भूतपूर्व जो क्वेश्चन है, भूतपूर्व सैनिक कल्याण विभाग के नए सचिव कौन बने? तो भूतपूर्व सैनिक के कल्याण विभाग के जो नए जो सचिव है जो बने हैं वो कौन बने हैं? तो ये बने हैं विजय कुमार सिंह। कौन बने? विजय कुमार सिंह। तो इसका सही आंसर रहने वाला है, इसका जो सही आंसर है वो है A. Very important point, Vijay Kumar Singh पूर्व सैनिक कल्याण विभाग के नए सचिव बने। भूतपूर्व सैनिक कल्याण विभाग रक्षा मंत्रालय का एक विभाग है, ये 2004 में स्थापित किया गया था। कजाकिस्तान की राजधानी नूर सुल्तान का नाम बदलकर नया नाम क्या रखा गया? तो ये जो नया नाम जो रखा गया है वो रखा गया है अस्ताना। क्या रखा गया है? अस्ताना। कजाकिस्तान ने अपने देश की राजधानी नूर सुल्तान का नाम बदल दिया। नूर सुल्तान को अब अस्ताना के नाम से जाना जाएगा। पहले नूर सुल्तान को अस्ताना के नाम से ही जाना जाता था। कजाकिस्तान कजाकिस्तान किस महाद्वीप में स्थित है? यह है एशिया में दुनिया का सबसे बड़ा स्थल रुद्र लैंड लॉक्ड देश कौन सा है? वो है कजाकिस्तान। फिर यहाँ पे देख सकते हैं कजाकिस्तान की जो करेंसी है वो है कजाकिस्तानी तंगे और इसकी जो राष्ट्रपति है कसियम जोमार्ट टोकायेव और प्रधानमंत्री जो है अली खान इस्माइलोव। आम लोगों की शिकायतों को दूर करने के लिए सीएम डा हसाई आईए सीएम को सूचित करें नामक पोर्टल को किसने लॉन्च किया? तो ये जो पोर्टल है तो ये लॉन्च किया था एन बीरेन सिंह, मणिपुर के मुख्यमंत्री। सही आंसर आएगा इसका सी। मणिपुर के मुख्यमंत्री एन बीरेन सिंह ने आम लोगों को शिकायतों के निवारण के लिए इम्फाल में एक वेब पोर्टल का शुभारंभ किया। इस पोर्टल के जरिए जनता की शिकायतों का एक निर्धारित समय में निवारण किया जा सकेगा। अंतर्राष्ट्रीय बधिर सप्ताह 2022, international week of the deaf 2022 कब से कब तक मनाया जा रहा है? तो ये जो मनाया जा रहा है ये मनाया जा रहा है 19 से 25 सितंबर तक, 19 से 25 सितंबर तक।
हर साल सितंबर के आखिरी रविवार को सप्ताह समाप्त सॉरी समाप्त होने वाले पूरे सप्ताह को बंदिरों के अंतर्राष्ट्रीय सप्ताह के रूप में मनाया जाता है। यह World Federation of the Deaf की एक पहल है। इसे पहली बार उन्नीस सौ अट्ठावन में रोम, इटली में उस महीने में उपलक्ष्य में शुरू किया गया था। इसकी जो थीम है building inclusive communities for all. Pong Pong Lhabsol महोत्सव 2022 किस राज्य में मनाया जाता है? तो ये कौन सा राज्य है? ये जो राज्य है वो है सिक्किम। सिक्किम एक छोटा सा देश है, राज्य है जो छोटा शहर है और पर्यटक के लिए सबसे अच्छा शहर जो है छोटा सबसे वो है सिक्किम। सिक्किम के बारे में कुछ जान लेते हैं। सिक्किम की जो स्थापना है वो हुई थी 16 मई 1975 के अंदर। राजधानी गंगटोक, बहुत ही स्मार्ट सिटी है गंगटोक। और मुख्यमंत्री प्रेम सिंह तमांग, गंगा प्रसाद जो है गवर्नर रह चुके हैं, गवर्नर है सॉरी। और मुख्य न्यायाधीश जो है विश्वनाथ सोमंदर और तीन पड़ोसी देश है भूटान, चीन और नेपाल। सिक्किम का एक पड़ोसी राज्य है जो है पश्चिम बंगाल। परिवहन क्षेत्र के सामने आने वाली चुनौतियों का समाधान करने के लिए राष्ट्रीय लॉजिस्टिक्स नीति को किसने लॉन्च किया? तो जरूर इसका कमेंट बॉक्स में आंसर बताइए इसका सिक्स नंबर क्वेश्चन का। तो इसका जो सही आंसर रहने वाला है वो है नरेंद्र मोदी, जो प्रधानमंत्री है। सही आंसर बी। राष्ट्रीय लॉजिस्टिक्स नीति का उद्देश्य पूरे भारत में माल की सुचारू आवाजाही और घरेलू और अंतर्राष्ट्रीय बाजारों में भारतीय सामानों की प्रतिस्पर्धाकर्ता को बढ़ावा देना है। राज्यों के पर्यटन मंत्रियों का राष्ट्रीय सम्मेलन 2022 कहाँ आयोजित हुआ? तो ये जो आयोजित हुआ है कहाँ हुआ? धर्मशाला में। तो धर्मशाला कहाँ पे? हिमाचल प्रदेश में। तो सही आंसर रहेगा सेवन का ए। हिमाचल की पर्यटन नगरी धर्मशाला में राज्य पर्यटन मंत्रियों के राष्ट्रीय सम्मेलन 2022 आयोजित हुआ है। इस सम्मेलन में पर्यटन को बढ़ावा देना, डेस्टिनेशन का बढ़ावा और डोमेस्टिक टूरिज्म, फॉरेन टूरिज्म और इको टूरिज्म सहित नेशनल टूरिज्म पॉलिसी पर भी मंथन किया गया है। अध्यक्षता जो है जी किशन रेड्डी ने की, जो केंद्रीय पर्यटन एवं संस्कृति मंत्री हैं। समुद्री पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए ग्रीन फिन्स हब नामक वैश्विक डिजिटल प्लेटफॉर्म को किसने लॉन्च किया है? तो ये जो लॉन्च किया है किसने किया? संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम U E U N E P Kenya. तो सही आंसर रहेगा इसका डी।
संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम ने यूके में स्थित चैरिटी रीफ वर्ल्ड फाउंडेशन के साथ मिलकर ग्रीन फिन्स हब लॉन्च किया था। United National Environment Programme, UNEP की फुल फॉर्म है यूनाइटेड नेशनल इन्वायरमेंट प्रोग्राम। संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम की स्थापना 5 जून उन्नीस सौ बहत्तर, मुख्यालय जो है नैरोबी केन्या में और कार्यकारी निर्देशक जो है इंगर एडरसन। चीन को पछाड़कर कौन सा देश श्रीलंका के सबसे बड़े द्विपक्षीय ऋणदाता के रूप में उभरा है? तो ये जो कौन सा देश उभरा है वो उभरा है भारत। कौन सा देश? भारत। भारत चीन को पछाड़कर श्रीलंका के लिए सबसे बड़े द्विपक्षीय ऋणदाता बनकर उभरा है। भारत ने 2020 के चार महीनों में श्रीलंका को कुल नौ सौ अड़सठ मिलियन अमेरिकी डॉलर का ऋण प्रदान किया है, जबकि 2017 और 21 तक पिछले पाँच वर्षों में चीन श्रीलंका का सबसे बड़ा द्विपक्षीय ऋणदाता रहा है। नवीनीकरण ऊर्जा को बढ़ावा देने के लिए अडानी ग्रीन ने 325 मेगावाट क्षमता की पवन ऊर्जा परियोजना कहाँ शुरू की थी? ये जो परियोजना है कहाँ पर शुरू की थी जरूर बताएं इसका। ये मध्य प्रदेश में धार में, धार मध्य प्रदेश के अंदर। अडानी ग्रीन मध्य प्रदेश के धार जिले में 324.4 मेगावाट का पवन ऊर्जा संयंत्र शुरू किया। इस संयंत्र को चालू होने के बाद अडानी ग्रीन के परिचालन उत्पादक क्षमता बढ़कर 6.1 गीगावाट हो गई। नए चालू किए गए संयंत्र का प्रबंधन अडानी समूह के energy network operation centre platform द्वारा किया जाएगा। भारतीय भाला फेंककर खिलाड़ी देवेंद्र झाझरिया ने मोरेस्को में आयोजित विश्व पैरा एथलेटिक्स ग्रांड प्रिक्स 2022 में कौन सा पदक जीता? तो ये पदक जीता था इन्होंने रजत पदक। कौन सा पदक? रजत पदक। विश्व पैरा एथलेटिक्स ग्रांड प्रिक्स प्रतियोगिता 2022 का आयोजन मैरिस्को में किया गया। करंट भारतीय भाला फेंककर खिलाड़ी देवेंद्र झाझरिया ने विश्व पैरा एथलेटिक्स ग्रांड प्रिक्स में 60.97 मीटर की दूरी पर भाला फेंक कर यह रजत पदक जीता था। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने नामीबिया से कूनो नेशनल पार्क मध्य प्रदेश में लाए गए चित्तों में से चार वर्ष की मादा चीता का नाम क्या रखा? तो ये जो नाम रखा है, ये जो नाम रखा है, कौन सा नाम रखा गया? आशा। क्या नाम रखा गया? आशा। तो आज की डेली स्टैटिक जीके जान लेते हैं, वेरी इंपॉर्टेंट रहने वाला है स्टैटिक जीके के टेन पॉइंट्स। सबसे पहला क्वेश्चन, कैबिनेट मिशन योजना के अधीन बनी भारतीय संविधान सभा में कितने सदस्य थे? थ्री एट नाइन। फहान किसके शासनकाल में भारत आया था? तो चंद्रगुप्त द्वितीय के काल में भारत आया था। भारतीय संविधान सभा में महिला सदस्यों की कुल संख्या कितनी थी? ये थी पंद्रह।
दोहरी नागरिकता किसकी विशेषता है? संघीय सरकार की। किसकी है? संघीय सरकार की। प्राचीन भारत में धम्म की शुरुआत किसने की थी? ये की थी सम्राट अशोक से। कैल्शियम एल्यूमिनेट तथा कैल्शियम सिलिकेट का मिश्रण क्या कहलाता है? ये कहलाता है सीमेंट। महात्मा गांधी जी ने पहला किसान आंदोलन कहाँ शुरू किया था? ये किया था चंपारण। भूमध्य रेखा से भारत के दक्षिणी छोर की कितनी दूरी है? आठ सौ छिहत्तर किलोमीटर। भारत की पहली बहुउद्देशीय परियोजना कौन सी है? वो है दामोदर परियोजना, जिसकी स्थापना सन 1948 में हुई थी। वृद्ध गंगा या दक्षिण की गंगा के नाम से किस नदी को जाना जाता है? वो जाना जाता है गोदावरी नदी को। तो ये थे अपने टेन डेली स्टैटिक जी के। तो आज का सेशन हम यहीं एंड करते हैं। तो दोस्तों चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thank you.